Friends welcome to my channel. आज हम दूसरा पार्ट करेंगे guidely की बंडल पीडीएफ का, जिसमें हम हंड्रेड arithmetic अटैम्प्ट कर रहे हैं RRB PO and clerk level के। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों में शेयर करें। जैसे कि यहाँ पे हमें फिफ्टी थर्ड का क्वेश्चन क्या दिया गया है, ये हमें एज बेस पे दिया गया है कि ना अनमोल एंड शानू, अनमोल एंड शानू, इनकी जो प्रेजेंट एज है वो उसका रेशियो है four x and five x. पाँच साल बाद जो एज है श्याम एंड सनम की वो छः सात है, और जो सनम है ना वो पाँच साल बड़ा है सानू से, सनम ठीक है, पाँच साल बड़ा है सानू से, तो फाइव एक्स प्लस फाइव हो जाए क्योंकि ये सानू है, ठीक है। एंड अगर पाँच साल बाद की बात करें क्योंकि हमें रेशियो दिया गया है, तो सनम की पाँच साल बाद की एज हो जाएगी फाइव एक्स प्लस टेन। तो हम इसकी हेल्प से हम है ना जो सैम उसकी एज भी निकाल सकते हैं। सैम की एज क्या हो जाएगी भाई, पाँच साल बाद इसकी एज का रेशियो तो सात है और सैम की एज छः है, तो ये क्या आ गई सैम की। और पाँच साल पहले जाना है तो हम इसमें से पाँच और घटा देंगे तो प्रेजेंट आ जाएगी। और लास्ट में इसने हमें ना इनका सम दिया है कि है ना एवरेज पच्चीस साल है चारों का, तो टोटल कितना हो जाएगा पच्चीस चौका सौ। तो अब क्या करना है आपको, इन तीनों को जोड़ना है और इसकी जो पाँच साल पहले की एज होगी घटाने के बाद उसको जोड़ना है और हंड्रेड के इक्वल रखना है, वहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी पाँच, ठीक है। एंड then इसने सानू की पूछी है तो पापा पच्चीस ईयर हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, एक मिनट देखो, इतना तो आप समझ ही गए होगे कि ये कैसे क्या कर रखा है हमने, ठीक है। ये वाला इतना कि ये तो हमें दे रखा था रेशो माना है, एंड ये पाँच साल बड़ा था सानू से ये, और पाँच साल बाद की एज इसकी ये होगी किसकी, सनम की, ठीक है। उसके बाद हमें पता है कि जो टोटल प्रेजेंट एज इसका समय वो ये है, और पाँच साल बाद जो सैम है उसकी एज कैसे निकालेंगे, जो इसकी एज आई थी सनम की वो हमारी पाँच साल बाद सात के रेशियो में, तो सात से डिवाइड एंड छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो सैम क्या आ जाएगी। अब क्या करना, ये एज आ गई, इसमें से आप ये इग्नोर करना, ठीक है, एक मिनट, ये वाला इग्नोर कर देना, आप सिर्फ इतना याद रखना जो अभी मैं बता रही हूँ कि ये हमने सैम की एज पाँच साल बाद की निकाली, फिर पाँच साल उसमें से हमने लेस कर दिया तो ये प्रेजेंट आ गई। अब लास्ट में हमने क्या किया, इन सभी का सम कर दिया जो भी एजेस थी स्टार्टिंग में और जो सैम की आई थी वो इसको हंड्रेड के इक्वेट कर दिया, एक सौ अट्ठाईस एक्स आया वो छः चालीस की, तो एक्स की वैल्यू हमारी आ गई पाँच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये हमें दे रखा है इन्वेस्टमेंट वाला, पार्टनरशिप वाला, कि ए और बी है ना वो बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, ए और बी बिजनेस को सात हज़ार और नौ हज़ार, ठीक है। छः महीने बाद सी भी आ जाता है और वो छः हज़ार लेके आता है। After three month B left the business, छः तीन मतलब नौ महीने बाद लेफ्ट करता है, क्योंकि छः महीने तो जब सी आया था वो था ही, और उसके तीन और महीने मतलब नौ महीने बाद, और ये बारह महीने तक रहता है और ये छः महीने तक रहता है, क्योंकि एट द एंड बोला है तो मतलब a one year is equal to twelve months हो जाएंगे। और प्रॉफिट शेयर ए का हमें पता है, तो पहले हम निकाल लेते, जो कट रहा है हम काट भी सकते हैं उसको, तीन चौक बारह, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, ठीक है। तो ये सब कर दिया हमने।
सात चौक अट्ठाईस, नौ नौ तीस सत्ताईस और ये हो गया बारह, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया इससे और बारह है ये, ठीक है। तो इसका शेयर तो हमें पता है कितना है, चौदह सौ। तो यहाँ से इसने हमसे किसका शेयर टोटल प्रॉफिट पूछा है बिजनेस का, तो चौदह सौ अपॉन में इक्कीस टोटल हम इन सारों को जोड़ देंगे मल्टीप्लाई में सड़सठ, तो हमारा आंसर आ जाएगा तैंतीस सौ पचास, ठीक है। जैसे कि भाई ये इन्वेस्टमेंट दे रखी थी तीनों की, ये टाइम भी दे रखा था और ये प्रॉफिट बता रखा था। तो सबसे पहले तो हमने ना प्रॉफिट का रेशियो निकाला, वो कैसे होता है, investment multiply time is equal to profit, ठीक है। तो ये हमारे पास आया और इसको हमने टोटल प्रॉफिट तो हमें निकालना था, ये तो हमें ना किसका शेयर पता था, ए का, तो हमने ए के शेयर को ए के शेयर जो रेशियो में शेयर था उससे डिवाइड कर दिया और टोटल प्रॉफिट जो तीनों का शेयर था रेशियो में उसको ऐड करके मल्टीप्लाई कर दिया और हमारा आंसर आ गया, ठीक है। फिफ्टी फाइव क्या कहता है, फिफ्टी फाइव कहता है कि the number of boys in the class is seventy five percent of the number of girl in the class, की जो बॉयज़ है ना क्लास में वो पिचहत्तर परसेंट है गर्ल्स का, तो पचहत्तर परसेंट पच्चीस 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 चौका सौ, मतलब ये चार है तो ये तीन है, मतलब ठीक है। फिर एक इक्कीस बॉयज़ एंड अठारह गर्ल ज्वाइन the इक्कीस तो लड़के आते हैं और अठारह लड़के आते हैं, तो रेशियो हो जाता है चार पाँच का, तो बन गया। हम क्या कर सकते हैं इसको थ्री एक्स प्लस इक्कीस अपॉन में चार एक्स प्लस में कितनी लड़कियाँ आई थी अठारह, यहाँ पे अठारह नहीं लिखा है, ठीक है, एंड ईच इक्वल टू में चार टे पाँच, ठीक है। सोल्व करेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी thirty three and total student पूछा है तो चार तीन सात से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। जैसे कि ठीक है, बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेशियो माना, फिर जो आए थे वो ऐड किया, फिर नया रेशियो आया, फिर ये एक हमारे पास इक्वेशन फॉर्म में बन गया, ठीक है, ए बाई बी की फॉर्म में, तो हमने इसको सोल्व कर दिया और हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फिफ्टी सिक्स का। फिफ्टी सिक्स में हमें क्या दे रखा है, ये हमें दे रखा है प्रॉफिट एंड लॉस बेस पे, तो ये ना लेंथ ही है थोड़ा, ठीक है, तो आपको सोल्व तो कंप्लीट खुद ही करना पड़ेगा, मैं सिर्फ आपको बताऊंगी कि तरीका क्या है। देखो एक शॉपकीपर है, वो सोल्ड करता है रेडियो को दस परसेंट प्रॉफिट पे, ठीक है, हमने मान लिया रेडियो एंड टीवी दो आइटम है, ठीक है, तो हमने रेडियो की सी पी तीन सौ एक्स मान ली और इसको हंड्रेड वाई मान लिया, ठीक है, सी पी। और ये रेडियो को पहले तो दस परसेंट प्रॉफिट पर भेज रहा है, तो मतलब तीन सौ का दस परसेंट मतलब तीस एक्स प्रॉफिट है, और टीवी को पाँच परसेंट मतलब पाँच वाई प्रॉफिट है, ठीक है। तो कहता है कि ही earned a total profit of, तो कहता है कि इन दोनों को जोड़ेंगे मतलब thirty x plus five y, तो उसे अट्ठाईस सौ पचास पच्चीस सौ अस्सी रुपये मिलते हैं, ठीक है, ओवरऑल प्रॉफिट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट बोलता है लेकिन अगर वो शॉपकीपर है वो इसको छब्बीस से दो बटे तीन परसेंट प्रॉफिट पर बेचता और टीवी को एक परसेंट लॉस पर बेचता, तो छब्बीस से दो बटे तीन परसेंट का मतलब क्या होता है, तो देखो हम कर सकते हैं, इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा अस्सी बटे तीन सौ, ठीक है। तो मल्टीप्लाई में भाई तीन सौ एक्स है तो तीन सौ से तीन सौ कटा मतलब अस्सी प्रॉफिट आया पहले वाले का अस्सी, ठीक है इसमें। और लॉस तो हंड्रेड का लॉस कितना होगा, एक परसेंट, एक परसेंट लॉस की बात करें तो एक वाई आ जाएगा, ठीक है। फिर इतने बोला कि उसे तो कोई प्रॉफिट एंड लॉस ही नहीं होता, इसका मतलब तो ये हो गया कि उसका जो सीपी था और जो एसपी था दोनों का सम क्या होगा, इक्वेट होगा। तो सीपी दोनों का कितना है, चार, मतलब तीन सौ एक्स प्लस सौ वाई है, और ये किसके इक्वेट आ जाएगा, दोनों, इन दोनों को जोड़ेंगे सीपी में तो एसपी आ जाएगा, इन दोनों के सम की इक्वेट आ जाएगा। फिर दो इक्वेशन बन जाएगी, हमें उनको सोल्व करना होगा। जैसे कैसे देखो, ये तो आप समझ ही गए, सिर्फ इन्फॉर्मेशन दी गई है। Then इसने पहले, मैंने पहले दूसरी लगा दी थी कि थी पहले ती अस्सी प्रॉफिट हुआ, फिर नहीं ये हुआ, ठीक है, और फिर हमने इसको सोल्व किया है। ओके, तो मतलब आपको ये तरीके लगाने हैं सोल्व करने हैं, क्वेश्चन सच में लेंथ ही हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम फिफ्टी सेवन का। तो देखो फिफ्टी सेवन हमें क्या कहता है, the average of the three number is ten. कहता है कि तीन नंबर का जो एवरेज है वो दस है, तो टोटल कितना हो जाएगा, दस या तीस, ठीक है। फिर कहता है कि and the ratio smallest two, smallest two का रेशियो है four x and five x. Find the difference तो हम थर्ड नंबर को क्या मान सकते हैं, फाइव एक्स ही होगा, पाँच चार नौ, मतलब तीस में से नौ एक्स घटा देंगे तो तीसरा नंबर आ गया। अब difference between the highest and smallest बताना, सेकंड हाईएस्ट बताना है। अगर जो हाईएस्ट नंबर है वो चार ज़्यादा है स्मॉलेस्ट है, मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमारे पास चार है, मतलब तीस माइनस नौ एक्स, तीस माइनस नौ एक्स में से चार एक्स घटाएंगे तो ये चार के बराबर आएगा, मतलब कितना आ गया ये नौ और चार तेरह एक्स, इसको उधर इसको छब्बीस, तो एक्स की वैल्यू आ गई दो, एक्स की वैल्यू दो आ गई तो हमारे पास ये नंबर आ गए चार दूनी आठ, पाँच दूनी दस एंड अठारह गए तीस में से तो ये आ गए बारह। अब इसने पूछा क्या है हमें ना डिफरेंस बताना हाईएस्ट और सेकंड हाईएस्ट में, तो दोनों का डिफरेंस कितना है दो, ठीक है। देखो यही तो करना था हमें, ये टोटल आया तीनों का और ये हमने मतलब मान लिया था क्योंकि दो का रेशियो दे रखा था, तो फिर डिफरेंस बताया था, एक्स की वैल्यू आ गई और हाईएस्ट और स्मॉल निकाले के उनका डिफरेंस निकाल दिया। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी एट का। फिफ्टी एट क्या कहता है, फिफ्टी एट कहता है कि A and B together can complete forty five percent of the work in ten days. A और बी देखो टेन डेज में सिर्फ पैंतालीस परसेंट करते हैं तो हंड्रेड परसेंट कितने दिन में करेंगे, तो पानी पैंतालीस, पाँच दूनी दस, मतलब दो सौ बटे नौ दिन में कर देंगे, ठीक है। फिर बात आती है नेक्स्ट, नेक्स्ट बोला कि सी अलोन अस्सी percent of the work in चौबीस डे तो अस्सी परसेंट को चौबीस दिन में करता है तो हंड्रेड परसेंट को तो एक ज़ीरो ज़ीरो आंसर आती चौबीस मतलब तीस दिन में करेगा। फिर इसने बोल दिया सी और बी टुगेदर सोलह परसेंट तीन दिन में, ठीक है तो मल्टीप्लाई में हंड्रेड तो चार चौक सोलह, चार दूनी चार पाँच पच्चीस पचहत्तर बटे चार दिन में, ठीक है, कंप्लीट वर्क करेंगे। अब हमें क्या करना है, इनका एलसीएम लेना है, टोटल वर्क आएगा then solve करना है। देखो मैं आपको दिखा देती हूँ, उससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो इतना तो आप समझ ही गए थे कि ये दो सौ बटे नौ, तीस और पिचहत्तर बटे चार आया है। Then हमने एलसीएम लिया तो टोटल वर्क आ गया छः सौ, वहाँ से इन तीनों की इफिशियंसी आई, सी की इफिशियंसी आई, सी की इफिशियंसी के बेस पे बी की भी आ जाएगी, फिर बी के बेस पे ए की भी, हमारे पास तीनों की इफिशियंसी आ गई। फिर बोला था कि भाई ए और सी मिलकर काम का ना पीछे सत्तर परसेंट हिस्सा कितने दिन में करेंगे, दोनों की इफिशियंसी से डिवाइड कर दो, सत्तर परसेंट काम का ले लो एंड हमारा आंसर आ जाएगा बारह दिन, ठीक है। फिफ्टी एट हो गया। अब बात आती है फिफ्टी नाइन की। तो फिफ्टी नाइन हमें क्या कहता है, फिफ्टी नाइन कहता है कि एक वेसल है, उसमें मिक्सचर है मिल्क एंड वाटर का, वाटर पैंतालीस परसेंट है तो मिल्क कितना हो जाएगा? पचपन परसेंट, मतलब ग्यारह पे पाँच के पाँच पानी में पैंतालीस, मतलब ग्यारह और नौ के रेशियो में है, ठीक है। अब बोला कि एक सौ बीस लीटर मिक्सचर को निकाल लिया एंड तो रेशियो तो वही रहेगा, और इसको रिप्लेस कर दिया चार लीटर ऑफ वाटर से, मतलब वाटर ऐड कर दिया चार लीटर। तो कहता है कि जो फाइनल सॉल्यूशन है उसमें जो ten percent more than that of water, final solution है ना, मतलब उसमें मिल्क है ना, फाइनल सॉल्यूशन दस परसेंट ज़्यादा है वाटर, मतलब दस परसेंट, तो हम करेंगे तो दस से ग्यारह रेशियो आ गई। अब ये तो ग्यारह सेम है ही, और ये कितना इंक्रीज हो रहा है, एक यूनिट, तो मतलब one unit is equal to चार है। तो हमें क्या पूछा है इसने, इसने पूछा quantity of water in the final solution, तो दस की मल्टीप्लाई चार से कर दो, चालीस हमारा आंसर आ जाएगा। देखो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये हमें दे रखा था रेशियो से, हमें मतलब परसेंटेज से रेशियो मिला, फिर 120 लीटर निकाला, फिर भी सेम ही रेशियो रहता है, ठीक है। तो हमने फिर चार लीटर वाटर ऐड किया तो ये रेशियो इसने दिया था। तो देखो ये तो सेम ही है, क्योंकि मिल्क में तो कोई चेंजमेंट नहीं आया ना, हमने कुछ ऐड किया ना कुछ रिमूव किया है, और लेकिन वाटर में हमने एक यूनिट ऐड किया, लेकिन एक यूनिट ये तो बोल रहा है चार यूनिट ऐड किया, तो one unit is equal to four, तो हम इसने लास्ट में वाटर के पूछे तो दस की चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, चालीस हमारा आंसर आ जाएगा। फिफ्टी नाइन के बाद आता है सिक्सटी। सिक्सटी में बोल दिया the speed of boat in still water is चालीस percent more than the current, मतलब बोट और करंट का रेशियो दिया है कि ये अगर दस है तो ये चौदह है, क्योंकि ये इससे ज़्यादा है, ठीक है। एक्स की फॉर्म में मान लिया हमने, नहीं हम इसको वाई की फॉर्म में मान लेते हैं क्योंकि इसने ना एक्स की फॉर्म में आगे डाटा दे रखा है। And time taken by the boat to cover x plus चौदह, एक को हटाना पड़ेगा मिनट, And the time taken by the boat to cover x plus चौदह kilometre downstream to the time taken by the boat to cover x minus दस किलोमीटर अपस्ट्रीम, इसका रेशियो हमारे पास एक पाँच का है, तो डाउन स्ट्रीम अपस्ट्रीम स्पीड तो अब निकाल सकते हैं वाई की फॉर्म में, वो कितनी आ जाएंगी, डाउन स्ट्रीम होगी चौदह और दस का सम मतलब चौबीस, ठीक है, और अपस्ट्रीम हो जाएगी दोनों का डिफरेंस मतलब चार, ठीक है, लेकिन ये वाई की फॉर्म में होगा तो वाई तो वाई कैंसिल वैसे भी हो जाएगा, तो इसको सोल्व कर लेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी कि सो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले मैं दिखा देती हूँ आपको। देखो ये रेशो बना था, फिर ये इसने बोल रखा था, अ, फिर हमने, हमें पता है डाउन स्ट्रीम होता है boat plus current and upstream होता है बोट माइनस करंट, वो हमने पुट कर दिया, इसको फिर सोल्व कर दिया और हमारा आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी वन का। सिक्सटी वन क्या बोल रहा है, टीना इन्वेस्ट करती है पिचहत्तर सौ in the compound interest. Tina है ना पिचहत्तर सौ इन्वेस्ट करती है कंपाउंड इंटरेस्ट पे एक स्कीम में दस परसेंट की, अ, नहीं सॉरी पंद्रह परसेंट की रेट पर दो सालों के लिए, जबकि दीना है वो छः हज़ार इन्वेस्ट करते हैं दूसरी स्कीम में कंपाउंड इंटरेस्ट पर बीस परसेंट की रेट पर तीन सालों के लिए। दोनों का डिफरेंस बताना। देखो टीना का तो हम निकाल सकते हैं पिचहत्तर सौ का, क्योंकि पंद्रह पंद्रह अगर दो सालों के लिए अगर हम इसका सक्सेसिव रेट के हिसाब से निकालते हैं तो आता है बत्तीस पॉइंट पच्चीस अपॉन में हंड्रेड। इसको सोल्व करने पर ये इंटरेस्ट आ जाता है चौबीस सौ अठारह पॉइंट पचहत्तर। ये तो हो गया हमारा टीना का, ठीक है। अब बात आती है दीना की, तो दीना का बी पेन सौ बी पाँच से छः, पाँच से छः, पाँच हज़ार, क्योंकि तीन सालों के लिए तो एक सौ पच्चीस और दो सौ सोलह, ठीक है। लेकिन इसने तो बोला था कितने रुपए इन्वेस्ट किए, छः हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए हैं, लेकिन ये तो एक सौ पच्चीस के बराबर होगा प्रिंसिपल तो हमारा एक सौ पच्चीस और इंटरेस्ट कितना इन दोनों का डिफरेंस मतलब इक्यानवे। तो यहाँ से सोल्व किया तो आ गया तैंतालीस सौ अड़सठ। तो अब बस हमें डिफरेंस निकालना है। तो पहले वाले का इंटरेस्ट आया था चौबीस सौ अठारह पॉइंट पिचहत्तर, इसमें से तैंतालीस अड़सठ मतलब ये उल्टा कटेगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा उन्नीस सौ उनचास पॉइंट पच्चीस, ठीक है। कैसे देखो सिक्सटी वन का पहले हमने तीना का निकाला सक्सेसिव रेट से हमने इंटरेस्ट रेट निकाली थी वो लगा दिया तो सी आई आ गया था। फिर दीना का निकाला जैसे भाई ऐसे करके, क्योंकि हॉरिजॉन्टल बेस पर, ठीक है, देन हमारे पास ये इंटरेस्ट आ गया, फिर दोनों का हमने डिफरेंस ले लिया, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी टू का। सिक्सटी टू में बोल रखा है the ratio of the side of a cube to the height of the cuboid. देखो क्यूब की साइड, ठीक है, side and height of the cuboid का रेशियो है three x and four x, और सरफेस एरिया है ना क्यूब का वो उन्नीस सौ चवालीस है, तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है सिक्स साइड स्क्वायर, ये है उन्नीस सौ चवालीस, तो पुट कर देंगे सिक्स मल्टीप्लाई नौ का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, साइड है हमारे पास उन्नीस सौ चवालीस, तो सोल्व करेंगे इसको तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आ जाती है छः, एक्स की वैल्यू अगर आ गई तो इसकी साइड तो आएगी आएगी और हाइट भी आ जाएगी किसकी, कुबोइड की। फिर आगे इसने बोल दिया कि लेंथ ऑफ द कुबोइड पंद्रह है और ब्रीथ है वो पचास परसेंट है साइड का, तो साइड भी आ गई अब हमारे पास छः तीन अठारह हो जाएगी ना। तो अब वॉल्यूम पूछा, वॉल्यूम होता है length multiply breadth multiply height, ठीक है। देखते हैं हम कैसे, देखो साइड और हाइट का रेशियो दे रखा था, सरफेस एरिया दे रखा था, फॉर्मूला था सिक्स साइड का स्क्वायर पुट कर दिया, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई, देन हाइट लेंथ और ब्रीथ हम हमारे पास वैल्यूज आ जाएंगी, तो वॉल्यूम हम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री का। सिक्सटी थ्री में क्या बोल रखा है? देखो, इसने बोल रखा है the number of student in A is x plus चालीस। ठीक है, जो ए है उसमें एक्स प्लस चालीस स्टूडेंट है एंड बी में ना हम्म, कहता है कि एक्स प्लस चालीस स्टूडेंट है जो साठ का में बीच है तो इसमें कितना हो जाएँगे? साठ ज़्यादा मतलब सौ हो जाएँगे, ठीक है। The number of boy in B is तीन बटे पाँच और the total number of student in B तो इसके बॉयज़ है ना, वो है इसके टोटल का एक बटे पाँच, तीन बटे पाँच सॉरी ठीक है। तो गर्ल्स कितनी हो जाएँगी? इसका ही एक्स प्लस हंड्रेड का दो बटे पाँच, ठीक है। लेकिन इसने तो बोल दिया कि जो गर्ल्स है ना, वो पचास परसेंट है इसका। तो हम कह सकते हैं इससे जो गर्ल्स आएँगे और इसकी जो गर्ल्स है वो हम इक्वेट कर सकते हैं। कैसे? देखो, बासठ का एक मिनट। हम्म। स्टार्टिंग में तो ये हमें बोल ही रखा था, ये हम कर लिया। अब इसकी बॉयज़ और गर्ल्स हमने निकाल लिए थे जो पहले इसने रेशियो दिया था उसके बेस पे। फिर लेकिन इसने तो बोल दिया कि है ना, जो ए है उसके टोटल का हाफ़ हमारी गर्ल्स है। तो हमने इन दोनों को इक्वेट कर दिया, यहाँ से एक्स की वैल्यू दो सौ आ गई। Then इसने पूछा क्या हम वो निकाल देंगे। इसने पूछा है हमसे टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट बताने बी में तो एक्स की जगह पे वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम पुट करेंगे यहाँ पे वैल्यू तो तीन सौ स्टूडेंट आ जाएँगे बी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी फोर का, ठीक है। तो सिक्सटी फोर में क्या बोल रखा है, Alice and Anish business start करते हैं। आलिश अनीश, ठीक है, ये अड़तालीस सौ रुपये लेके आता है, ये चौंसठ सौ रुपये लेके आता है। After six month Anish left the business, और ये छः महीने बाद छोड़ के चला जाता है। And Anish left the business, Alia आ जाती है, आलिया, ठीक है, और आलिया लेके आती है बासठ पॉइंट पाँच percent of the initial investment of Anish. इसकी इन्वेस्ट मतलब चौंसठ सौ का बासठ पॉइंट पाँच होता है, पाँच बटे आठ लेके आती है, आठ आठ चौंसठ आठ सौ आठ चालीस, चार हज़ार लेके आती है, ठीक है। तो छः महीने बाद लेके आती है ना, तो मतलब इसने बोला फिर बीस मंथ के लिए, तो बीस में से छः गए तो चौदह, ठीक है। और ये पूरे बीस महीने के लिए रहा था, इसके ऊपर तो कुछ बताया नहीं था। अब हमें क्या करना है, इनको सोल्व करना है। लास्ट में इसने हमें प्रॉफिट रेशियो पूछा है तो हम निकाल देंगे। देखो मैं आपको दिखा देती हूँ, चौंसठ का तीन परसेंट उनके ऊपर रिलेशन बताया कि इन्वेस्टमेंट है, इसकी इन्वेस्टमेंट इसका बासठ पॉइंट पाँच परसेंट था और टाइम पीरियड, तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा, जो कटा हुआ हमने काट दिया। Then है सिक्सटी फाइव का, कन्याकुमारी एक्सप्रेस है ना, वो दो लड़कों को ओवरटेक करते हैं जो उसी डायरेक्शन में चल रहे हैं जिसमें ये जा रही है, ठीक है। और रेट है उनका तीन किलोमीटर पर आवर यानी छः किलोमीटर पर आवर, ठीक है, लड़कों का जाने का। तो इनको पहले तो हमें ना मीटर पर सेकंड कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्या सॉरी मीटर में है टाइम भी, तो तीन मल्टीप्लाई पाँच बटे अठारह, तो तीन छः अठारह मतलब पाँच बटे छः आ गया। और इसको करेंगे तो छः मल्टीप्लाई पाँच बटे अठारह, छः मल्टी छत्तीस अठारह, पाँच बटे तीन ये आ गया, ठीक है। ओके, then इसने बोला हमें तो देखो कन्याकुमारी एक्सप्रेस की जो भी लेंथ है वो, ठीक है, ट्रेन की लेंथ आठ सेकंड में क्रॉस कर रही है खुद की स्पीड और पहले वाले लड़के की स्पीड, ठीक है। फिर कन्याकुमारी एक्सप्रेस और दूसरे वो बारह सेकंड में क्रॉस कर रही है खुद की स्पीड और दूसरे वाले लड़के की स्पीड, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, हमारे पास इक्वेशन बन गई ना, इसको ट्रेन दोनों में है, इक्वेट हो जाएगी तो आठ एस माइनस पाँच बटे छः इज इक्वल टू में बारह एस माइनस पाँच बटे तीन, ठीक है, सोल्व हो जाएगा। यहाँ से हमारे पास एस की वैल्यू आ जाएगी, स्पीड आ गई तो हम लेंथ आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे देखो, एक मिनट, ये Kanyakumari boys one and boys two की हमने किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में पहले तो इनकी स्पीड को कवर किया, फिर पहली ट्रेन इतने टाइम में कवर कर रही थी, फिर वही ट्रेन इतने टाइम में दूसरे बच्चे को कवर कर रही थी, हमने इन दोनों को इक्वेट कर दिया। यहाँ से हमारे पास एस की वैल्यू आ गई, एस की वैल्यू आ गई तो किसी भी पहले इक्वेशन में पुट कर देंगे तो वहाँ से ट्रेन क्या आ जाएगी, ठीक है। तो बीस मीटर लंबी हमारी ट्रेन है, ठीक है। सिक्सटी फाइव के बाद आती है सिक्सटी सिक्स की बारी, तो ये हमारा प्रोबेबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन है। तो इसमें क्या दे रखा है, एक बॉक्स है उसमें एक्स रेड है, फाइव पिंक है, सिक्स ब्लैक बॉल्स हैं, X red, five pink, six black balls हैं। एक बॉल निकाली जाती है बैग से और प्रोबेबिलिटी एक पिंक होगी तो पिंक मतलब पाँच और टोटल कितने छः पाँच ग्यारह और एक एक्स, ठीक है, ग्यारह एक्स, तो इसकी प्रोबेबिलिटी एक बटे तीन यहाँ से सोल्व किया तो एक्स की वैल्यू आ गई चार, मतलब अब हमारे पास है ना रेड बॉल आ गई। अब इसने बोला कि then what is the that at least one of them is black, तो हम निकाल लेते हैं वन माइनस नन ब्लैक, ठीक है, क्योंकि एक में से जब कोई भी ब्लैक ना होने की प्रोबेबिलिटी घटाएंगे तो वो ब्लैक की ही आएगी, और हमारे पास अब कितनी हो जाएंगी, तो नन ब्लैक मतलब ब्लैक को इग्नोर किया और पाँच और ये है चार, नौ में से हमें निकालनी है दो, एक निकालनी ना, हाँ ठीक है, देन टू बॉल सॉरी दो निकाली है और टोटल कितनी हो गई, पाँच चार नौ और छः पंद्रह, पंद्रह में से दो निकालनी है और इसको एक में से घटाते ना हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो सिक्सटी सिक्स का ये हमें दे रखा था, देन हमने लगाया यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई तो हमने सोल्व किया तो हमारे पास ये भी चार की इक्वेट आ गई, तो हमने वन माइनस नन ब्लैक को घटा दिया तो हमारे पास ब्लैक की प्रोबेबिलिटी आ गई, ठीक है। सिक्सटी सेवन का, सिक्सटी सेवन में बोल रखा था quantity of type A rice is पचास percent more than the unsold rice of type A and B two है। देखो एक टाइप ए है, एक बी है, एक ए प्लस बी, दोनों ऐसे बोल रखा है, मतलब जो ए है ना ए वो पचास परसेंट ज़्यादा है इसके अनसोल्ड से, अनसोल्ड से मतलब ये अगर दो एक्स है तो ये, ये इसका ज़्यादा थ्री एक्स होगा, ठीक है, ऐसे बोल रखा है। और लेकिन हमें तो एक चीज़ और दे रखी है मेरे को, देखो इसने हमें ना लास्ट में टोटल क्वांटिटी ऑफ ए और बी हमें रेशियो दे दिया चार एक्स और पाँच एक्स, और ए और बी के अनसोल्ड से जो ए था वो पचास परसेंट ज़्यादा था, मतलब ये कितना है, ये चार एक्स है, तो ये इसका पचास परसेंट से ज़्यादा मतलब ये होगी हमारे तीन की वैल्यू और मल्टीप्लाई में दो, तो आठ एक्स बटे तीन आ जाएगी। तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा चार तीन बारह एक्स, पाँच दस पाँच तीन पंद्रह एक्स और ये आ जाएगा आठ एक्स, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। अब आगे इसने बोला है कि हमें कि total quantity of A and B, तो ए और बी की टोटल क्वांटिटी हमारे पास आई है सत्ताईस, तो सत्ताईस एक्स इज इक्वल टू अगर हम इसके इक्वेट करते हैं तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाती है दो सौ बीस। सोल्ड पूछा है तो अनसोल्ड हमें पता ही है आठ एक्स, इसको हम इन दोनों का टोटल था उसमें से घटा देंगे तो सोल्ड हमारे पास आ जाएगी। कैसे देखो सिक्सटी सेवन का ये रिलेशन दिया था, यहाँ से ए एन बी आई, फिर हमने तीन की मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है, तीनों से, तो यहाँ से ए बी सी इनका रेशियो आ गया। फिर टोटल हमें बोल रखा है कितने के बराबर, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई। सोल्ड पूछा है वो हम निकाल देंगे क्योंकि अनसोल्ड को घटाएंगे तभी तो सोल्ड आएगा, ठीक है। तो दो सौ बीस मल्टीप्लाई उन्नीस, क्योंकि देखो पंद्रह दो सत्रह दस सत्ताईस है, उसमें से आठ एक्स बिक गया तो उन्नीस ही तो अनसोल्ड है, उन्नीस से मल्टीप्लाई कर दिया आंसर आ गया, ठीक है। सिक्सटी सेवन के बाद आती है हमारे सिक्सटी एट की। तो इसमें दे रखा है एक बाइक कवर करती है एक distance between A and B, साढ़े सात सौ किलोमीटर की डिस्टेंस है, उसको एक्स आवर में बाइक कवर करती है। ट्रक उसी सेम डिस्टेंस को एक्स प्लस पाँच आवर में कवर करता है और ट्रेन उसी सेम डिस्टेंस को सेम डिस्टेंस साढ़े बारह घंटे में कवर करती है। Ratio of the speed of truck and train, truck का और ट्रेन का रेशियो दे दिया हमें स्पीड का, तो डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम हमारा क्या होता है, स्पीड ही तो होता है, तो हमारा यहाँ से सोल्व हो जाएगा। जैसे कैसे करोगे आप इसको देखो, हम्म सिक्सटी एट का देखो ये हमें दे रखा था बाइक से, फिर ट्रक से, फिर ट्रेन से, फिर ट्रेन ट्रेन का और ट्रक का हमें रेशियो दे रखा था, तो साढ़े सात सौ अपॉन में एक्स प्लस फाइव को हम डिवाइड कर देंगे इससे, साढ़े सात सौ साढ़े सात सौ कैंसिल क्योंकि डिस्टेंस तो सेम है, तो यहाँ से और करने पर एक्स की वैल्यू आ गई दस। फिर बाइक की स्पीड पूछी है तो साढ़े सात सौ को जब हम दस से डिवाइड करेंगे तो पचहत्तर किलोमीटर पर आवर हमारे पास बाइक की स्पीड आ जाएगी, क्योंकि स्पीड होती है डिस्टेंस डिवाइड बाई टाइम, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास सिक्सटी नाइन्थ का, तो यहाँ पे बोल रखा है the sum of two digit number M N N is, तो एम और एन दो नंबर हैं उन, ठीक है, दो डिजिट के, तो उनका सम पिचहत्तर है। जो एन है उसको अगर रिवर्स कर दें, हमने मान लीजिए टेन एक्स प्लस वाई है, तो रिवर्स हो गया क्या हो जाएगा, टेन वाई प्लस एक्स हो जाएगा। तो रिवर्स कर देते हैं तो जो वैल्यू ऑफ एन है वो नौ से बढ़ जाती है, मतलब तो हमें पहले वाले में भी अगर नौ जोड़ दे तो इक्वेट हो जाएंगे दोनों। तो यहाँ से एक इक्वेशन आ गई हमारे y minus x is equal to में वन, ठीक है। दूसरा बोल रहा है जो सम ऑफ डिजिट है ना एन का वो नौ है, तो सम ऑफ डिजिट मतलब एक्स और वाई का सम कितना है, नौ है। तो एक इक्वेशन हमारी ये हो गई, दोनों को सोल्व करेंगे तो यहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी चार, वाई की वैल्यू आएगी पाँच, ठीक है। अब यहाँ से हमारे पास एन आ जाएगा, एन आ जाएगा तो हम टोटल में से एक घटा देंगे तो एम भी आ जाएगा, ठीक है। तो यही तो बोल रहा है इसने, देखो ये था, हमने एन को मान लिया, फिर एन का रिवर्स है ना, वो आपने पहले वाले ओरिजिनल नंबर से नौ ज़्यादा था तो हमने ओरिजिनल में नौ जोड़ दिया और उसके इक्वेट कर दिया। वहाँ से हमारे पास इक्वेशन ये आई, फिर दोनों जो एन के डिजिट थे उनका सम नाइन दे रखा था, एक इक्वेशन ही हो गई। सोल्व किया तो वाई और एक्स की वैल्यू आ गई, पुट कर दिया तो एन की वैल्यू आ गई, एन की वैल्यू आई पैंतालीस, उसको पिचहत्तर में से घटा देंगे तो तीस हमारा एम की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, सिक्सटी नाइन हो गया। अब हम सेवेंटी पे चलते हैं। The pipe X alone can fill a tank in twenty four hour की एक्स अलोन है ना उसको चौबीस घंटे में भर सकता है, और वाई की जो इफिशियंसी है वो तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री लेस है एक्स से, मतलब ये तीन है तो ये दो है, तो दो हमें ऐसे पता चल गया। तो टोटल वर्क भी हम बता सकते हैं, कैसे बता सकते हो आप टोटल वर्क? देखो चौबीस दिन में वो काम कर रहा है और एक्स की एफिशिएंसी तीन है, चौ चौथी बहत्तर टोटल वर्क आ गया। ठीक है, आगे भी पढ़ते हैं। X Y Z together fill कर सकते हैं बहत्तर घंटे में, तो एक्स वाई जेड अगर उसको बहत्तर घंटे में भर पा रहे थे, मतलब इन तीनों की एफिशिएंसी तो एक हो गई, लेकिन एक्स और वाई की एफिशिएंसी तो पाँच है और तीनों की एक है, इसका मतलब है कि जेड तो नेगेटिव काम कर रहा है चार यूनिट से। ठीक है, अब इसने बोल दिया कि एक्स वाई जेड को हमने एक साथ खोल दिया गया, के हावर बाद पाइप जेड को बंद कर दिया गया और रिमेनिंग है ना उसको ग्यारह घंटे में भर देते तो एक्स और वाई ग्यारह घंटे तक काम करें तो पचपन काम कर देंगे। ठीक है, पचपन घटा दो, बारह में से पाँच गए तो सात, छः में से पाँच गए तो एक, सत्रह, सत्रह काम बचा है। इसको एक्स वाई जेड मिलकर कर देते स्टार्टिंग में तो के घंटे तक करते हैं, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी एक से, क्योंकि एक यूनिट डल रहा है जो वो तीनों को, तो सत्रह हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे देख लेते हैं हम इसको डिटेल में। ये हमें दे रखा था, ये भी दे रखा था, तो ठीक है, ये भी था। टोटल वर्क हमने निकाल लिया और तीन तीनों की इफिशियंसी का पता चल गया। अब इफिशियंसी का सबसे पहले तो तीनों मिलकर के टाइम तक काम करते हैं, फिर बचे हुए काम को ये दोनों मिलकर करते हैं ग्यारह घंटे तक, तो बहत्तर काम है ही टोटल। तो यहाँ से हमें पता चल जाता है कि के मतलब सेवनटीन मिनट्स तक वो काम पूरा कर देते हैं। सेवेंटी वन पे चलते हैं, उसमें बोल रखा है there are three colour of shirt, कहता है कि कलर के तीन शर्ट, एक मिनट, एक शर्ट के तीन कलर है एक बैग में, ठीक है, रेशियो है पिंक रेड एंड ग्रीन का, थ्री एक्स नाइन एक्स। अगर बीस शर्ट ऐड कर दी जाए हर कलर की, बीस इसकी, बीस इसकी, बीस इसकी, तो रेशियो हो जाता है पाँच सात और ग्यारह। तो एक बात देखो, डिफरेंस यहाँ पे दो, यहाँ पे चार, यहाँ पे भी दो, यहाँ पे चार, मतलब डिफरेंस सेम है। और यहाँ पे भी ऐड देखो पाँच से सात, पाँच से, मतलब सेम हो रहा है, तो मतलब दो यूनिट की वैल्यू बीस के बराबर है, तो एक यूनिट की वैल्यू किसके बराबर आएगी, दस के। ठीक है, ऐसे आ जाएगी। अब इसने पूछा है हमसे, क्या पूछा है इसने, पूछा है हमसे pink and red shirt add करने के बाद पिंक एंड रेड, तो बारह बारह मल्टीप्लाई कर दो हमें दस से, तो एक सौ बीस हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखो ये दे रखा था, रेशियो था, तो मतलब कितने यूनिट ऐड हो रहा था, दो, लेकिन ये तो बोल रहा है बीस यूनिट ऐड हो रहा है, तो दो यूनिट की वैल्यू बीस के बराबर थी, एक यूनिट की दस, और पिंक और रेड पूछा थी नहीं बारह, बारह में हम क्या करना है मल्टीप्लाई कर देना है दस का, तो एक सौ बीस आ जाएगा, या सेपरेट सेपरेट निकाल के भी कर सकते हो, बोथ are relevant. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू का। सेवेंटी टू में बोल रखा है, Mohan and Sohan start a business with an investment in the ratio of आठ एंड पाँच। मोहन एंड सोहन आठ एक्स और पाँच एक्स में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हैं। आफ्टर एट मंथ सोहन मतलब आठ महीने तक तो यही चलता है, फिर जो सोहन है वो डबल कर देता है अपने इन्वेस्टमेंट मतलब दस एक्स कर देता है। एंड मोहन है वो विड्रॉ कर लेता है, आठ महीने तक यही चलती है और पच्चीस परसेंट विड्रॉ कर लेता है, मतलब दो यूनिट विड्रॉ कर लेता है, फिर छः एक्स बचती है, वो चार महीने तक चलती है दोनों की। ठीक है, तो यहाँ से सोल्व करने पर प्रॉफिट रेशियो आया ग्यारह और दस का, और इसने हमें ना टोटल प्रॉफिट शेयर हमें बता दिया था। टोटल प्रॉफिट शेयर है हमारा तिरसठ सौ, और इसने प्रॉफिट शेयर पूछा है मोहन का, वो कितना है ग्यारह, और टोटल कितना है इक्कीस से डिवाइड कर दिया तैंतीस, तो हमारा आंसर आ जाएगा। बहत्तर का देखो मोहन सोहन, ठीक है, इन्वेस्टमेंट टाइम, और ये बीच में विड्रॉ किया किसी ने ऐड किया था, यहाँ से रेशियो आ गया, देन टोटल प्रॉफिट दे रखा था तो रेशियो तो है ही, अब हम उसमें बांट देंगे। ठीक है, सेवेंटी थ्री का, सेवेंटी थ्री क्या बोलता है, present age of A is seven by nine पर ninth of the present age of the B, मतलब ये नौ है तो ये सेवन एक्स है। ओके, देन बोल दिया था age of A after six year, इसकी एज छः साल बाद मतलब सेवन एक्स प्लस सिक्स, ये दो ज़्यादा होगी बी की एज से बिफोर फोर ईयर, तो ये हो जाएगी नाइन एक्स माइनस फोर, तो ये इनका जो डिफरेंस है वो कितना है दो का। यहाँ से सोल्व करते हैं तो एक्स की वैल्यू आ जाती है चार, एक्स की वैल्यू अगर चार आ गई तो इसने पूछा average of the present ages of A and B, तो ये कितना है दोनों का सम नौ और सात सोलह, सोलह मल्टीप्लाई में चार कर देंगे, डिवाइड में दो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तिहत्तर पे चलते हैं। देखो रेशियो दे रखा था, ये छः साल बाद, ये चार साल पहले, इनका डिफरेंस दो था, सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ गई, फिर एवरेज पूछे दोनों की एज अलग अलग निकाल के ऐड करके दो से डिवाइड कर दो, वो भी आ गया। सी की प्रेजेंट एज क्या कहता है कि जो इनकी एवरेज है उससे पंद्रह कम है, तो हमारा आंसर आ जाएगा। Seventy four, sorry seventy four में बोल रखा the ratio of the cost price and selling price of refrigerator is ten X and eleven X. The profit amount earned by the shopkeeper is तैंतीस point three three percent less than the discount offer the मतलब डिस्काउंट का और प्रॉफिट का रेशियो आ गया कि जो प्रॉफिट कमाया गया वो कम है डिस्काउंट से, मतलब डिस्काउंट अगर थ्री वाई है तो ये टू वाई है, ठीक है, क्योंकि हमने सी पी एस पी को तो एक्स के वेरिएबल में मान रहे थे, ठीक है। और बोलता है कि मार्क प्राइस रेफ्रिजरेटर का पैंतालीस सौ, तो देखो पैंतालीस सौ में से अगर हम डिस्काउंट घटा देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एस पी मिल जाएगा। यहाँ से सॉल्व करने पर पता चला कि जो एक्स है वो हमारा टू वाई के बराबर आ जाएगा। एक तो मतलब नहीं, एक मिनट आप समझो, एक मिनट रुको, देखो कि पैंतालीस तो और ये इधर जाएगा तो मतलब ये आ जाएगा एक्स प्लस ग्यारह प्लस, सॉरी ग्यारह नहीं, ग्यारह प्लस तीन वाई इज इक्वल टू पैंतालीस। तो एक इक्वेशन तो आपको ये आ गई होगी समझ में। नेक्स्ट उसने आगे भी बोला है कि इफ और हमें ना, हमें प्रॉफिट भी दे रखा है तो एस पी तो आ ही गया था। तो अगर प्रॉफिट में अगर हम मतलब सॉरी जो सी पी था उसमें प्रॉफिट ऐड करेंगे तो भी तो एस पी के बराबर आएगा। एक इक्वेशन ये आ जाएगी। इन दोनों को सोल्व करेंगे तो हमारे पास एक्स की और वाई की वैल्यू आ जाएँगी। वाई की आएगी एक सौ अस्सी और एक्स की आ जाएगी तीन सौ साठ। फिर सी पी पूछो वो हम निकाल देंगे कैसे? देखो सेवेंटी फोर का ये हमें स्टार्टिंग में दे रखा था, पहले वाले का पैंतालीस सौ का यूज़ करके हमने एस पी निकाला, वहाँ से एक इक्वेशन बनी कि फिर हमने सी पी में ये प्रॉफिट ऐड करके फिर से एस पी निकाला, उससे एक इक्वेशन बन गई। ठीक है, ग्यारह एक्स के इक्वेट आ गया, तो हमने इन दोनों को सोल्व कर दिया, एक्स और वाई की वैल्यू आ गई, हमारा आंसर आ गया। सेवेंटी फोर हो गया, पर चलते हैं हम सेवेंटी फाइव पे। सेवेंटी फाइव में बोल रखा है कि the two pipe X and Y can fill a tank in thirty six. देखो एक्स वाई ये तीस मिनट में बढ़ता है, ये छत्तीस मिनट में बढ़ता है, एल सी एम लिया एक सौ अस्सी और इफिशियंसी आएगी छः और पाँच। अब बोलता है कि एक्स तो मतलब दोनों पाइप को हमने खोल दिया simultaneously and how much by time after Y will be close के ना टैंक है ना वो पच्चीस मिनट में भर जाए, मतलब वाई को बंद करे तो एक्स तो पूरे पच्चीस मिनट तक काम करता ही है, तो छः मल्टीप्लाई पच्चीस मतलब ये डेढ़ सौ यूनिट भर देता है, तो एक सौ अस्सी में डेढ़ सौ गया मतलब तीस यूनिट बचा। इसको वे दोनों मिलकर मतलब भर रहे थे लेकिन ना पहले भर लिया था, तो वाई को कितने सेकंड में, तो वाई की एफिशिएंसी पाँच पाँच छः तीस, मतलब छः मिनट बाद हमें ना वाई को बंद करना पड़ेगा, तभी पच्चीस मिनट में ओवरऑल टैंक भर जाएगा। ठीक है, जैसे कि एक्स और Y efficiency and total work आया, और एक्स उसको पच्चीस मिनट तक बढ़ता है तो डेढ़ सौ काम हो जाता है, रिमेनिंग तीस को वाई करेगा तो एक्स हमें वाई को छः मिनट के बाद बंद करना पड़ेगा। सेवेंटी सिक्स में बोल रखा है छः मैन नो वुमेन एक काम को फिनिश करते हैं आठ दिन में, और उसी काम को आठ मैन और बीस वुमेन फिनिश करते हैं चार दिन में। तो यहाँ से सोल्व करने पर हमें मैन और वुमेन का ना एफिशिएंसी का रेशियो मिल जाता है वन बाई टू। एक में आपको पुट कर देना, वहाँ से टोटल वर्क आ जाएगा। ठीक है, अब वुमेन कितने टाइम करेंगे, तो वुमेन की एफिशिएंसी दो, दो से डिवाइड कर दिया, आंसर आ गया छियानवे दिन। कैसे देखो, पहले हमें इक्वेट कर दिया इनको, यहाँ से मैन वुमेन का रिलेशन पता चल गया, देन एक, एक में हमने पुट कर दिया इनकी वैल्यूज़ को, तो वहाँ से हमें टोटल वर्क मिल गया। फिर वुमेन की एफिशिएंसी से डिवाइड कर दिया, पता चल गया वुमेन कितने टाइम में अकेले पूरा कर सकती हैं। सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन में बोल दिया एक ट्रक कवर करता है एक सर्टेन डिस्टेंस को छः घंटे में, और उसी को कार है ना, कार वो कवर करती है सात घंटे में, और डिफरेंस है ना दोनों की स्पीड का वो दस किलोमीटर है, speed of the truck and the car. ठीक है, तो हमें ना इनका बताना है। तो यहाँ से सोल्व करने पर डिस्टेंस आ गई चार सौ बीस, और इसने पूछा sum of the speed of truck and car, speed भी आ जाएगी। अब डिस्टेंस को जब टाइम से डिवाइड करोगे तो क्या आएगी स्पीड, तो स्पीड आ रही है सत्तर एंड साठ, दोनों का सम हो गया एक सौ तीस। कैसे देखो, डिस्टेंस सेम थी दोनों में, टाइम से डिवाइड किया तो इनकी स्पीड का जो डिफरेंस है वो दस है, तो यहाँ से हमें डिस्टेंस मिल गया। अभी चार सौ बीस को हम इनके टाइम से अलग अलग डिवाइड करेंगे तो हमें इनकी स्पीड मिल जाएगी, देन टोटल हो जाएगा, ठीक है। सेवेंटी सेवन के बाद बारी आती है सेवेंटी एट की। सेवेंटी एट में हमें क्या दे रखा है, ए वेसल है उसमें एक्स लीटर प्योर वाइन है और एक्स बटे पाँच लीटर प्योर वाइन को हटा दिया जाता है और पानी डाल दिया जाता है, ठीक है। और ये प्रोसेस हमने तीन बार और किया, मतलब चार बार किया, तो वन माइनस एक बटे पाँच वाइन को हम हटा रहे हैं किसमें से, एक्स लीटर वाइन में से, और ये प्रोसेस हमने चार बार किया तो कहता है कि टोटल वाइन बचती है वेसल में एक सौ दो पॉइंट चार लीटर, ठीक है, यही बचती है। तो क्या आ गया, एक्स फिर घटाएंगे तो आएगा एक्स में से जाए, मतलब पाँच नीचे चला जाएगा तो पाँच एक्स, पाँच एक्स में से एक्स जाएगा तो चार एक्स, ठीक है, यही बचेगा ना। तो चार एक्स बटे पाँच एक्स की पावर चार इज इक्वल टू में एक सौ, मतलब एक हज़ार चौबीस, यहाँ से सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ जाएगी ढाई सौ, ठीक है, कि स्टार्टिंग में कितना था ये ढाई सौ, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हो कि टोटल को हम वन की इक्वेशन मान के फिर हम लेस कर रहे हैं इसको कि हम इसमें से इतना इतना घटा रहे हैं, ठीक है। सेवेंटी एट को हम देख लेते हैं कैसे आएगा। स्टार्टिंग में था उसमें से हम इतना इतना लेस कर रहे थे, इतना बच रहा था, चार बार ये प्रोसेस किया था तो हमने इसको सोल्व कर दिया। सेवेंटी नाइन, ये हमारा प्रोबेबिलिटी बेस ही है कि एक्स ग्रीन बॉल है, चार पिंक बॉल है, पांच रेड बॉल है, एक रेड बॉल की तो रेड कितनी पाँच की प्रोबेबिलिटी तो चार पाँच नौ प्लस एक्स में से निकालने की प्रोबेबिलिटी तो कहता है कि एक बटे चार है, तो यहाँ से सोल्व करते हैं तो एक्स की वैल्यू आ जाती है ग्यारह। टोटल बॉल पूछे तो ग्यारह और नौ कितनी हो गई बीस, ठीक है। सेवेंटी नाइन का अब देख सकते हो कि इतनी इतनी बॉल्स थी और ये हमने रेड निकाली एंड टोटल में से भी निकाल लेंगे, प्रोबेबिलिटी हमें दे रखी थी, एक्स की वैल्यू ग्यारह तो टोटल बॉल आ जाएंगी। एट्टी के ऊपर चलते हैं। एटी में दे रखा था difference between the age of A and B, A और बी के एज का डिफरेंस पंद्रह है and ratio of the A and C, A and C का रेशियो चार एक्स एंड पाँच एक्स, ए बड़ा है बी से और सी बड़ा है बी से बीस साल, ठीक है, ये भी बोल रखा है। तो पहले तो हम ना बी निकाल लेते हैं, बी आ जाएगा चार एक्स माइनस पंद्रह, और लेकिन है ना बी और सी का भी हमें पता है बीस साल, तो हम यहाँ से कर सकते हैं कि सी माइनस बी हमारा बीस साल है, तो पाँच एक्स माइनस चार एक्स प्लस पंद्रह इज इक्वल टू में बीस, एक्स की वैल्यू आ गई पाँच। अब जो भी बोल रहा है हम वो निकाल सकते हैं क्योंकि एक्स की वैल्यू है हमारे पास। तो इसने पूछा difference between the age of D and A, देखो सोल्व करेंगे इसको हम तो पहले हमें ए और बी का डिफरेंस बोला था, फिर ए और सी का रेशियो बोला था, तो बी की हमने इसकी हेल्प से निकाल ली, लेकिन इसने तो हमें बी और सी का एक और डिफरेंस बता दिया, वहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई। Then B और सी का सम तो डी की एज और डी और ए का इसने डिफरेंस पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एटी वन का। एटी वन में बोल रखा है छः मैन है तीन वुमेन है, वो एक काम को कंप्लीट करते हैं पंद्रह दिन में। छः मैन तीन वुमेन एक काम को पंद्रह दिन में करते हैं और उसी काम को नौ मैन है वो ग्यारह दिन में करते हैं। तो कट रहा है तीन पाँच पंद्रह, तीन तीन नौ, तो इसको सोल्व किया तो मैन और वुमेन का रिलेशन मिल गया पाँच एक का। हमने क्या किया यहाँ पे पुट कर दिया, टोटल वर्क आ गया नौ चौके पैंतालीस मल्टीप्लाई ग्यारह मतलब चार सौ पचानवे आ गया टोटल वर्क। अब बोला कि कितने दिन में पाँच मैन और पाँच वुमेन कंप्लीट कर सकते हो, तो इनकी एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर करके पुट कर दो, पापा पच्चीस और पाँच, ठीक है, तीस से डिवाइड कर देंगे, सोलह पॉइंट पाँच हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो, इतना ये कर रहे थे, इतने में ये कर रहे थे, इक्वेट था क्योंकि काम बराबर था, मैन और वुमेन की एफिशिएंसी का रेशियो अगर टोटल वर्क निकाले, इस टोटल वर्क को ये कितने दिन में करेंगे हमने वो बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है एट्टी टू का। Average of five consecutive, average of five consecutive even number है ना वो अड़तालीस है, ठीक है। तो एक तरीका तो इसको निकालने की ये भी है, ये अड़तालीस एवरेज है तो इससे अगला क्या होगा पचास होगा, और इससे पिछला छियालीस होगा, इससे अगला बावन होगा और इससे पिछला चौवालीस होगा, ठीक है। ये कर सकते हो। Ratio the product two number two, देखो फर्स्ट टू नंबर का, फर्स्ट टू नंबर का प्रोडक्ट, ठीक है, और इन दोनों का प्रोडक्ट, इनका रेशियो लेना है तो बता देना चौवालीस मल्टीप्लाई छियालीस अपॉन में पचास मल्टीप्लाई बावन। अगर ऐसे ना हो तो ट्रेडिशनल से भी कर सकते हो, मैं आपको वो दिखा देती हूँ। देखो सम हमारे पास इतना था क्योंकि एवरेज अड़तालीस था ना, तो पाँच नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर हमने पाँच नंबर को ये मान लिया, वहाँ से हमारे पास एक ही वैल्यू आ गई क्योंकि हमने इन तीनों के, इन सार पाँचों के सम को दो सौ चालीस के इक्वेट कर दिया, एक ही वैल्यू आ गई। तो अब हमारे पास स्टार्टिंग के दो और लास्ट के दोनों आ जाएंगे, पहले वाले दो का प्रोडक्ट दो लास्ट वाले दो का प्रोडक्ट का रेशियो हमसे पूछा था तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। Both method are relevant. Then है एट्टी थ्री का। एटी थ्री में क्या बोल रखा है, चार हज़ार सात सौ पचास स्टूडेंट है लॉ कॉलेज में। In the next year it was found that the number of boy decrease by सत्रह परसेंट। कुछ बॉयज़ है कुछ गर्ल्स है, तो हमने बॉयज़ को एक्स मान लिया, गर्ल्स को सत्रह सैंतालीस सौ पचास माइनस एक्स मान लिया। अगले साल क्या हुआ कि बॉयज़ तो सत्रह परसेंट से घट गए और गर्ल्स वो चौदह परसेंट से बढ़ गई और ये ना उनचास सौ पचास हो गए, मतलब ये सत्रह परसेंट से घटेंगे तो ये कितना हो जाएंगे तिरासी अपॉन में हंड्रेड प्लस, और गर्ल्स थी वो बड़ी थी तो ये बड़ी थी चौदह से, मतलब एक सौ चौदह अपॉन में हंड्रेड, तो ये किसके बराबर आएगा उनचास पचास के। तो दो यहाँ से एक इक्वेशन बन जाएगी हमारी, इसको सोल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह सौ। फिर गर्ल्स पूछा है इंक्रीज के बाद तो मल्टीप्लाई करना आंसर आ जाएगा। कैसे देखो, ये हमें दे रखा है, इतने बच्चे थे, हमने बॉयज़ और गर्ल्स को मानना, ये तो घटा तो तिरासी परसेंट बच गए थे, ये इतने से बढ़े चौदह से तो एक सौ चौदह हो गए थे, ये इसके बराबर है। यहाँ सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स की वैल्यू आने के बाद इसने बोला गर्ल्स बतानी इंक्रीज के बाद तो कितनी हो जाएंगे भाई, स्टार्टिंग में थी उसके ऊपर वो बढ़ी है, ठीक है ना, एक सौ चौदह से, तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एटी फोर का, तो एटी फोर में बोल रखा है the ratio of the number of male to female is five x four x and the number of male is decreased by बीस percent and number of male is decrease male and female आएगा, यहाँ पे थोड़ा प्रिंटिंग में गड़बड़ है कि मेल और फीमेल है ना बीस और पंद्रह परसेंट रिस्पेक्टिवली घटते हैं, तो डिफरेंस है ना मेल एंड फीमेल का वो चार सौ अस्सी हो जाता है, तो फीमेल बतानी थी विलेज की, तो देखो ये घटा बीस बी पाँच सौ मतलब ये चार एक्स बच जाएगा और ये घटेगी पंद्रह परसेंट से मतलब पिचासी अपॉन में हंड्रेड, तो ये बच जाएगी सत्रह एक्स अपॉन में पाँच। इन दोनों का जो डिफरेंस है चार सौ अस्सी, यहाँ से सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ जाएगी आठ सौ, फीमेल पूछा है तो चार मल्टीप्लाई आठ सौ बत्तीस तो हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो मेल फीमेल का रेशियो था, ये घटा ये भी घटा इतने से, ठीक है, और इनका डिफरेंस हमारे पास दे रखा था एक्स की वैल्यू, अगर फीमेल पूछा तो फीमेल है चार एक्स तो मल्टीप्लाई में कर देंगे आठ सौ, तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। एटी फाइव, एटी फाइव में क्या बोल रखा है, ए एन बी स्टार्ट करते हैं एक बिजनेस को, इनिशियल इन्वेस्टमेंट है पाँच एक्स एंड तीन x, after four month C joined with the investment of तीन बटे चार ऑफ the sum of, तो आठ का तीन बटे चार मतलब ये आ गया छः एक्स इन्वेस्टमेंट के साथ, ठीक है। कितने चार महीने बाद, चार महीने बाद आया मतलब आठ महीने के लिए बारह बारह, क्योंकि एट द एंड बोल दिया। अब सी का प्रॉफिट इसने दे दिया बत्तीस सौ अस्सी, तो ए और बी का बताना है, तो पहले तो हम जो कट रहा है वो काट दिया, तो इन्वेस्टमेंट के बाद इनका प्रॉफिट रेशियो आ गया हमारे पास, ये आया चार एक्स पाँच एक्स और तीन एक्स, ठीक है। तो सी है चार की वैल्यू, हमें तो ए और बी का पता नहीं, तो वो है आठ, तो हमारा आंसर आ जाएगा पैंसठ सौ साठ। कैसे देखो पिचासी है हमारा इन्वेस्टमेंट इतने टाइम के लिए, तो इन्वेस्टमेंट प्रॉफिट का रेशियो आ गया, ए और बी का बताना है, हमें सी का पता है तो मल्टीप्लाई कर लें, ठीक है। पिचासी के बाद बारी आती है छियासी की। छियासी में बोल रहा है एक शॉपकीपर है, सोल्ड करता है एक वुडन चेयर को आर एस आठ सौ sorry R S X minus दो सौ सोलह में, और ना लॉस इनकर होता है पंद्रह परसेंट का, ठीक है। तो वो क्या कह रखा है देखो, इतने बेचा उसे लॉस है, लेकिन अगर वो उसको एक्स प्लस तीन सौ साठ में बेचता तो उसे इतने का प्रॉफिट होता। एक बात बताओ, एस पी तो सेम ही होना, सॉरी सी पी तो सेम ही होगा, क्योंकि एक ही प्रोडक्ट वो अलग अलग बार अलग अलग एस पी पे बेच रहा है, तब उसे लॉस या प्रॉफिट का पता चल रहा है। तो देखो एक्स माइनस दो सौ सोलह में बेच रहा था तो उसे ना पंद्रह परसेंट का लॉस होता, मतलब पिचासी था, हमें तो हंड्रेड की निकालनी है is equal to, लेकिन अगर एक्स प्लस तीन सौ साठ में बेच रहा था तो उसे पच्चीस का प्रॉफिट, एक सौ पच्चीस मल्टीप्लाई में हंड्रेड कर देंगे, यहाँ से सोल्व करेंगे तो हमें सी पी पता चल जाएगा, दो हज़ार सौ चालीस, ठीक है। कैसे देखो छियासी पे जाना है हमें। सेकंड एस पी था profit and loss and profit पता था तो हमने यहाँ से भी सीपी निकाल लिया, यहाँ से भी सीपी निकाल लिया, दोनों की इक्वेट कर दिया, हमारा आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट है एटी सेवन का एक टैंक है, ठीक है P and Q two water pipe P and Q है उसके पास, और पी तो दस लीटर पानी डालता है पाँच घंटे में मतलब एक घंटे में वो दो लीटर डाल रहा है, ठीक है। क्यू है वो पच्चीस लीटर पाँच घंटे मतलब वन आवर में ये डाल रहा है पा, पाँच पाँच मतलब पाँच लीटर तो मतलब इफिशियंसी दो और पाँच हमें इनकी पता चल गई, ठीक है। नेक्स्ट आगे इसने बोल दिया if pipe P open for one hour and after one hour P is close देखो मतलब इसको ना हमने एक घंटे के लिए मतलब पहले जो पाइप पी था उसको एक घंटे के लिए खोला, फिर बंद कर दिया, फिर क्यू को खोल दिया दो घंटे के लिए, फिर फिर बंद कर दिया, फिर पी को खोल दिया, फिर ऐसे चलता गया। और कैपेसिटी इसने हमें एक सौ चवालीस दी ही है, ठीक है। तो हमें इसको फिल करना है तो पी मतलब एक घंटे के लिए चलेगा, सिर्फ़ दो यूनिट डालेगा, और क्यू दो घंटे के लिए चलेगा तो वो कितनी डाल देगा, वो दस डाल देगा मतलब तीन घंटे में ये बारह यूनिट डाल दे, और हमें तो पूरा एक सौ चवालीस भरवाना है तो छत्तीस आवर में ये भर जाएगा। कैसे देखो, सतासी में। यहाँ से इफिशियंसी तो समझ में आएगी होगी आपको कि एक घंटे में ये दो लीटर डालेगा ये पाँच लीटर, ठीक है। टोटल कैपेसिटी भी टैंक एक सौ चवालीस, अब ये इस तरह से काम कर रहे हैं तो देखो तीन घंटे में बारह लीटर तो एक सौ बीस लीटर डाल देंगे तीस घंटे में, फिर तैंतीस घंटे में एक सौ बत्तीस एंड पूरे छत्तीस घंटे में एक सौ चौवालीस लीटर पानी डल जाएगा, ठीक है। अट्ठासी में बोल रखा है एक मैन है goes from A to B by car and return to the starting point by car, मतलब वो कार से ही जाए, कार से ही वापस आए, ठीक है। लेकिन कहता अगर वो ट्रेन से जाए लेकिन कार से आए ना तो वो छः घंटे पहले पहुँच जाता है। देखो डिस्टेंस थी टू डी दोनों साइड की, तो कार की स्पीड थी तीस, तीस की स्पीड से गया तो इसे ज़्यादा टाइम लग रहा है कंपेयर टू जब वो डी किलोमीटर ना ट्रेन की स्पीड से जा रहा है और डी किलोमीटर वो ना कार की स्पीड से वापस आ रहा है, तो उसे छः घंटे यहाँ पे कम लग रही है, यहाँ पे ज़्यादा। तो यहाँ से सोल्व करने पर हमारे पास आ जाती है डिस्टेंस साढ़े चार सौ, ठीक है। कैसे देखो कार की और ट्रेन की स्पीड पता है, जो पहली वाली सिचुएशन में तो कार दोनों साइड की डिस्टेंस को एक ही स्पीड से कवर कर रही है, दूसरी वाले में एक बार तो ट्रेन की एक बार कार की, तो डिफरेंस है इनका छः घंटे का। तो यहाँ से सोल्व करने पर हमारे पास डिस्टेंस आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नाइन का, the downstream speed of the boat is hundred percent more than the upstream, downstream and upstream, तो ये अगर वन है तो ये टू है, ठीक है।
देन आगे इसने बोल दिया कि बोट कवर करते हैं दो सौ सोलह किलोमीटर स्टील वाटर में छः घंटे में तो छः बार छत्तीस अठारह छः छः छत्तीस मतलब छत्तीस क्या आ गई, बोट की स्पीड आ गई। और हमें पता है कि ये बोट प्लस करंट, ये बोट माइनस करंट होता है तो यहाँ पे पुट कर देंगे अगर हम छत्तीस प्लस में वाई और छत्तीस माइनस में Y equal to by one तो यहाँ से जो करंट की है ना वो हमारे पास आ जाती है बारह। अब इसने हमें बोला क्या है, इसने बोला है कि टाइम टेकन एक सौ चौवालीस किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में और एक सौ चौवालीस किलोमीटर कोई अप स्ट्रीम में। तो अब तो हमारे पास डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम आ गया, बोट छत्तीस है करंट बारह है, बोट छत्तीस है करंट बारह है, डिवाइड कर देंगे आंसर आ जाएगा नौ आवर। एटी नाइन का। देखो रेशियो दे रखा था, बोट की स्पीड आई, देन यहाँ से पुट करके हमने करंट की भी निकाली, फिर हम आसानी से निकाल सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे फॉर्मूलोज का जो पार्ट है ना वो हमें याद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बोट को की स्ट्रीम की स्पीड को हम कैसे निकालते हैं, बोट के अप स्ट्रीम में क्या होता है, डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, ठीक है। If a park equilateral triangle की फॉर्म में, तो हमें पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल ऐसे ट्रायंगल होते हैं जिसके तीनों साइड हमारे बराबर होती है, तो इसका जो एरिया का फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा under root three by four side का स्क्वायर, लेकिन इसने तो दे दिया ये इक्यासी अंडर रूट थ्री, तो अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कैंसिल, तो साइड आ गई हमारी अठारह। फिर इसने बोल दिया कॉस्ट बतानी है फेंसिंग की, अगर पर मीटर वो ना एक सौ बीस है तो फेंसिंग मतलब सात तीनों साइडें बराबर होते तो अठारह मल्टीप्लाई तीन और एक सौ बीस एक मीटर की है मल्टीप्लाई कर दो, चौंसठ सौ अस्सी हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे? नाइन्टी। हम्म एरिया दे रखा था, सोल क्या लेंथ आई, पैरामीटर आया, फिर एक सौ बीस के कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर दिया। नाइन्टी वन पे चलते हैं, एक मिनट। एक वेसल है उसमें एक सौ साठ लीटर मिक्सचर है पाँच और तीन के रेशियो में, तो वही ये पाँच तीन के रेशियो में बांट दिए, तो ये बिल्कुल ना सेम टू सेम जो हमने फिफ्टी वन का क्वेश्चन किया था वैसा ही क्वेश्चन है। बांटेंगे तो ये आ जाएगा सौ लीटर एंड ये साठ लीटर, ठीक है, आ गया। फिर क्या कहता है कि इसमें से हमने चालीस लीटर निकाला, चालीस लीटर निकाला है तो पच्चीस इसमें से पंद्रह इसमें से, फिर आ गया पिचहत्तर पैंतालीस, फिर इसमें चालीस लीटर ऐड कर दिया, फिर पिचहत्तर पैंतालीस, फिर पचास, फिर वही है चालीस लीटर निकालेंगे, फिर ऐड करेंगे, फिर चालीस लीटर, मतलब ये प्रोसेस यहाँ पे तीन बार, वहाँ पे दो बार हुआ था, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम यहाँ पे नाइन्टी टू। एक बॉक्स है उसमें एक certain number of apple, orange and mangoes है, और एप्पल एंड ऑरेंज का रेशियो है five x and four x का, और एप्पल है ना वो इक्वल है डेढ़ सौ percent of the mango, mango का डेढ़ मतलब पाँच एक्स, ये डेढ़ सौ परसेंट की वैल्यू तो हमें तो हंड्रेड की चाहिए, जीरो जीरो पाँच तीन पंद्रह, मतलब ये आगे दस बटे तीन, तो हमने क्या किया मल्टीप्लाई कर दिया तीन से, तो एक चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, ये तीन कैंसिल हो गया यहाँ से। फिर बात आती है, इसने बोल दिया probability of selecting three apple if the sum of the total number of fruits, ये हमारा सैंतीस के बराबर है, तो मतलब ये सारों का सम भी सैंतीस है, मतलब ये पंद्रह, ये बारह, ये दस ही होगा, ठीक है। और हमें ना तीन एप्पल निकालना है, तीन एप्पल मतलब पंद्रह में से तीन और टोटल है सैंतीस में से तीन, तो यहाँ से सोल्व करने पर हमारी प्रोबेबिलिटी आएगी तेरह अपॉन में दो सौ बाईस। कैसे? बानवे।
बानवे पे जाना है, ये रहा। एप्पल ऑरेंज मैंगो, यहाँ से रेशियो आ गया, मतलब एक्चुअल भी आ गई थी क्योंकि सैंतीस ही टोटल था और एक्स की वैल्यू वन आई है, ठीक है। पंद्रह में से तीन, सैंतीस में से तीन, तो हमारे आंसर ये आ गया, ठीक है। तिरानवे में क्या दे रखा है, एक ट्रेन है क्रॉस करती है चार सौ मीटर लंबी टनल को छत्तीस सेकंड में, ठीक है। एक ट्रेन ए है वो चार सौ मीटर लंबी टनल को छत्तीस सेकंड में कवर करती है, साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। इसको हम पहले तो कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगी पचास बटे तीन, ठीक है। और वही ट्रेन क्रॉस करती है एक ट्रेन बी को नौ पॉइंट छः सेकंड में, लेकिन यहाँ पे ये तो बताया नहीं कि जो ट्रेन बी है और ट्रेन ए है वो सेम डायरेक्शन में क्रॉस करे एक दूसरे को या अपोजिट में, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा सी एन डी, ठीक है। तो नाइन्टी थ्री का आंसर क्या आ जाएगा, C N D, okay. Next है ninety four, the average age of पचास employee in an office is this, तो टोटल कितनी आ जाएगी, पैंतालीस पॉइंट पाँच मल्टीप्लाई में पचास, मतलब बाईस सौ पचहत्तर। फिर पता चला कि जो बाईस सौ पचहत्तर है ना, इसमें हमने पचास, अड़तालीस, पैंसठ गलत ले लिया, हमें लेने थे एक्स सत्तावन और पचहत्तर, ठीक है। तो वही बच्चे उतने, तो एवरेज हमारा आ गया पैंतालीस पॉइंट आठ। तो यहाँ से सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी सिक्स, ठीक है। नाइन्टी फोर आप देख भी सकते हो, ठीक है, ये रहा। फिर बारी आती है नाइन्टी फाइव की, तो नाइन्टी फाइव में हमें क्या बोल रखा है, एक in October the ratio of the student in three school is this, A B C, आठ एक्स, पंद्रह एक्स, पाँच एक्स। जो in November the number of student of A B C, ये सौ परसेंट से बढ़ता है, मतलब सोलह एक्स हो जाता है, ये साठ परसेंट से बढ़कर चौबीस एक्स हो जाता है, और ये चालीस परसेंट से बढ़कर सात एक्स हो जाता है, ठीक है। तो क्या पूछा है, ratio the number of student in the school, अब नवंबर में रेशियो पूछा है तो ये आ गया, ठीक है, सोलह चौबीस और सात, देख भी सकते हो पचानवे का, ठीक है। रे वो और पहले वो अक्टूबर में रेशियो था, फिर इंक्रीज होने के बाद ये आ गया। पचानवे के बाद बारी आती है छियानवे की। छियानवे में बोल रखा है ए बी सी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं इतनी इतनी इन्वेस्टमेंट के साथ, after six month B withdraw कर लेता है पाँच सौ, फिर दो महीने और बाद सी इन्वेस्ट कर देता है पाँच सौ और at the end of the, ये बिल्कुल सिंपल ही है, देख लेते हैं हम इसको। एक मिनट, हम चल रहे हैं नाइन्टी सिक्स पे। हम्म। इतना इन्वेस्ट किया था इतने इतने महीने के लिए, फिर ये तो इंक्रीज़ करता है, ये डिक्रीज़ कर देता है, तो इनका हमें प्रॉफिट रेशियो आ गया और टोटल प्रॉफिट को हम बांट देंगे, ठीक है। नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन बोल रखा है पाँच साल पहले the ratio of the age of A and B, पाँच साल पहले जो ए और बी की एज का रेशियो ग्यारह एक्स और तेरह एक्स है, तो प्रेजेंट कितना आ जाएगा, ग्यारह एक्स प्लस पाँच, तेरह एक्स प्लस पाँच, ठीक है।
आगे इसने बोल दिया the present average age of A and B is present average age of A and B कितनी है? इकतालीस तो मतलब बयासी टोटल तो दोनों का सम बयालीस बयालीस, बयासी के इक्वल कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी तीन। ठीक है, या यहाँ से तीन आ गई तो हमारे पास प्रेजेंट एज आ जाएगी तो प्रेजेंट एज सी की पूछी है और कहता है कि जो सी है ना वो छः साल छोटा है बी से तो बी की हम प्रेजेंट एज निकाल सकते हैं क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू मिल गई और सी की भी आ जाएगी तो हमारे पास पहले नाइन्टी सेवन पे चलना है। देखो सबसे पहले तो ये दे रखा था पाँच साल बाद की, फिर सम भी पता चल गया तो वहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई। एक्स की वैल्यू आ गई तो उसका यूज़ करके हमने बी की एज निकाले। बी की एज से छः साल छोटे सी की एज से तो वो भी आ गई हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी एट का। नाइन्टी एट में बोल दिया कि एक शॉपकीपर है, वो दो आर्टिकल लेके आता है ए और बी, और एक पे उसे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट, दूसरे पे बीस परसेंट का, एंड रिस्पेक्टली दो सौ तीस एंड मतलब एस पी है इसका दो सौ तीस और चार सौ बीस। तो देखो एस पी है तो सी पी भी आ जाएगा क्योंकि एक पे पंद्रह परसेंट प्रॉफिट है एक पे वो, तो दो सौ और तीन सौ पचास यहाँ से आ गया सी पी हमारा, ठीक है। फिर इसने बोला एट मार्ट प्राइस कितने पे बेचे की है ना उसे तीस परसेंट का गेन ओवरऑल, तो ये कितना हो गया पाँच सौ पचास, तीस परसेंट का गेन चाहिए पाँच सौ पचास है ये, एक सौ तीस अपॉन में हंड्रेड करेंगे तो सात सौ पंद्रह हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो नाइन्टी एट का ये हमें दे रखा था ओवरऑल तीस परसेंट हमें कमाना है, एस पी था तो सी पी हमने निकाल लिया, उसके हेल्प से सी पी आ गया तो टोटल सी पी इतना है, तीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए तो एस पी आ गया। नाइन्टी नाइन का if the if a sum is double in x year, एक सम था वो प्रिंसिपल वो दो गुना हो जाता है, टाइम एक्स साल है, रेट एक्स परसेंट है, सिंपल इंटरेस्ट पे, तो एक मल्टीप्लाई में एक्स सालों के लिए एक्स परसेंट की रेट पे वो एक ही होता है क्योंकि प्रिंसिपल को जब हम अमाउंट से घटा देते हैं तो इंटरेस्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ से सोल्व करने पर एक्स की वैल्यू आ गई हमारी दस, ठीक है। एक्स की वैल्यू दस आने के बाद हमें क्या करना है, हमें इसने बोला कि है ना कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, अगर अमित आठ हज़ार इन्वेस्ट करना टू एक्स मतलब बीस परसेंट की रेट पर तीन सालों के लिए, तो ये तो निकाल दो कि आप कि तीन सालों के लिए बीस पर बी पाँच सौ पाँच से छः, पाँच से छः, पाँच से छः, बीस परसेंट ही रेट आएगी ना, दस दूनी बीस, ठीक है, सॉरी तीस परसेंट हो जाएगी रेट क्योंकि वो आई है ना, लेकिन रेट तो हमारे बीस परसेंट ही है, तो बीस का दस का डबल बीस, हाँ यहाँ पे गड़बड़ है। देखो क्या हो जाएगी यहाँ पे, ये आई एक सौ पच्चीस और छः छः छत्तीस का दो सौ सोलह, और इसने पूछा क्या हमसे कंपाउंड इंटरेस्ट तीन साल के लिए क्या है, और हमें इसने कंपाउंड इंटरेस्ट ही पूछा है, तो आठ हज़ार तो हमारी एक सौ पच्चीस की वैल्यू है, और इंटरेस्ट कितना आ जाएगा दो सौ सोलह में से बच गया तो एक और बारह, बारह इक्कीस में से बारह गया तो नौ, तो मतलब मल्टीप्लाई में इक्यानवे तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा हंड्रेड का, ये और कर लेते हैं। एक्स वुमेन है वो तीन बटे सात काम को, एक्स वुमेन तीन बटे सात काम को छः दिन में करते हैं, दस घंटे काम करके तीन बटे सात का, और उसी काम को कहता है कि एक्स प्लस पाँच मैन कंप्लीट करते हैं पाँच दिन काम करके बारह घंटे में, तो बचा हुआ मतलब दो तीन गया तो चार बटे सात, ठीक है, चार बटे सात आ जाए, क्योंकि देखो तीन बटे सात मतलब सात का तीन पार्ट अगर वुमेन ने किया तो चार बटे सात, यहाँ पे चार बटे सात हो जाएगा, सॉल्व कर देगा आंसर आ जाएगा। कैसे देखो भाई, ये वुमेन मैन तो आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है, ये इतने में सोल्व करती है, इतने में बचे हुए को, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हो जाती है पंद्रह, ठीक है। तो ये हमारे हंड्रेड क्वेश्चन थे। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन रहती है तो you can comment and like, subscribe and share. Thank.